असलाम लेकुम क्लास 40 students, how are you all, hope you all are fine, students हम जो है वो science में नहे chapter स्टार्ट करने जा रहे हैं, chapter number यहाँ पर तो 6 है, लेकिन आपकी copy में होगा वो chapter number 5, ठीक है, अच्छा इसका नाम है sound, ठीक है, sound का मतलब क्या होता है students, आवाज, sound का मतलब क्या होता है, आवाज, ठीक है, यहा क्या कर रहे हैं, सब के सब जो है वो कुछ ना कुछ ऐसा काम कर रहे हैं, जिसकी वज़े से sound produce हो, ठीक है, how are the sound in this room produced, किस तरहां इस room के अंदर, या कैसी आवाजे जो है वो इस room के अंदर produce होंगी, कोई flute जो है वो बजा रहे है, कोई guitar जो है बजा रहे है, कोई ढोल बजा रहे है, ठीक है, कोई जो है वो वाइलन जो है वो बजा रहे है, ठीक है, what's in this chapter, इस chapter में हम क्या पढ़ेंगे, sound, basically sound क्या है, इसको समझते हैं, sound is produced by vibration, sound is produced by vibration, sound is a form of energy, sound ता बनाई की एक किसम है, जो के produce होती है, किसी भी चीज़ के vibration से, ठीक है, पहले कोई भी चीज़ वाइबरेट होगी, उसके बाद उसकी आवाज आएगी, ठीक है, sound can be major, sound को major किया जा सकता है, ना पा जा सकता है, ठीक है, sound can travel, sound suffer कर सकती है, through different materials, different materials के through, sound क्या कर सकती है, suffer कर सकती है, sound can be absorbed by some materials, आवाजे जो है, वो absorbed भी हो सकती है, जजब हो सकती है, कम हो सकती है, by some materials, कुछ materials की वज़े से, कौन-कौन से होते हूं materials, हम इंशाला आग़े चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, sound has pitch, can be high, can be low, sound की एक pitch होती है, ठीक है, एक हद होती है, ठीक है, जो तेज भी हो सकती है, और low यानी कम भी हो सकती है, ठीक है students, तो हम इस चैप्टर में ये तमाम चीज़े पढ़ने जा रहे हैं, कि sound क्या होती है, sound को किस तरह से major किया जा सकता है, sound कैसे travel करती है, sound कैसे absorb हो sound की pitch, high और low कैसे होती है, ठीक है, आजाते हैं, page number 97, पर what is sound, what is sound, sound क्या है, ठीक है, we can hear sounds around us all the time, हम क्या करते हैं, अपने एर्ट के बहुत सारी आवाजों को क्या कर रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, ठीक है, for example, sound can comes from people talking, हम एक दुसरे से बात कर रहे होते हैं, मैं भी आप से बोल रहे हूं, ठीक है, तो क्या हो रही है, मेरी आवास produce हो रही है, ठीक है, इसी तरह है, leaves rustling, दरख तो से पत्ते ज़र रहे होते हैं, एक sound produce हो रही होती है, car moving, car चल रही है, तो उसकी sound produce होती है, hammer hitting on a nail, अगर कोई हतोड़ी से कील को ठोक रहे है, तो एक आवास produce हो रह रही होती है, basically sound, क्या है, sound form of energy है, जो कि कैसे कैसे पैदा होती है, यह किसी भी चीज़ के vibration से पैदा होती है, ठीक है, मिसाल के तोर पर, अगर हमारा mobile phone बज़ रहा है, ठीक है, अगर हमारा mobile phone बज़ रहा है, तो आपने notice क्या होगा कि मोबाइल फौन में जो है वो क्या होता है कि सबसे पहले vibration उती है vibration अपने feel की होगी 22 ठीक है इरटाशी हर्कत जो होती है basically वह होती है और फिर उसके बाद ایک sound क्या होती है produce होती है ठीक है तो sound वाइनरजी है form of energy है कैसे produce होती है पहले vibration होती है उसके बात क्या होती है sound produce होती है पहले vibration होती है कोई भी चीज जब vibrate करेगी फिर क्या produce होगी sound produce होगी अगर हम भी अगर अपनी personal human beings अपनी बात करें तो आपने notice क्या होगा कि अगर हम अपने गले पर fingers रखकर या हाथ रखकर feel करें तो हमें अपने गले पर एक थरतरा हट एक vibration feel हो रही होती है जब पहले क्या होता है पहले vibration feel होती है फिर हमारे मुझे आवाज निकल रही होती है तो sound क्या है sound is a form of energy which produces due to the vibration of an object जो कि किसी भी object के vibration की वज़ा से जो कि किसी भी object के vibration की वज़ा से हो रही होती है पैदा हो रही होती है ठीक है students तो ये आज हमने समझा कि sound basically क्या होती है ठीक है और आगे हम जानेंगे कि sound कैसे travel करती है sound को कैसे major किया जा सकता है और ये ये बाकी की तमाम चीज़े ठीक है students अपना बहुत सारा खयार रखेगा लाफिस